MTV, सच, साहस, सरोकार लक्नो में नाबालिक काकर आया गया गरब पाथ डिप्टी-सी-अम कि निर्देश पर अवैद अस्पताल को किया सिस अम बेटका नगर में धुडले से हो रही जमीन के अवैद-खुदाई मानक को तर्केनार करके JCP से हो रही ऐद-खुदाई देवरियम में गर्मी के कारण ट्रांसफॉर्मर में लगी आग दूदू करचला ट्रांसफॉर्मर फायर बिगेट के गाड़ी ने आग पर पाया काप नमस्कार मैं हूँ आपके साथ ईशा भारगाउ स्वागत है आपका प्राइम उत्तरप्रदेश में तो रुक करते हैं उत्तरप्रदेश की बड़ी खबरों की ओर तो निकाई चुनाव में हार के बाद बस्पा सुप्रीमो मायावती ने आगामी लोग सबाचुनाव की तयार जटका लगाए जहां भाजपन इस अभी नगर निगम के 17 सीटों पर जीत का परचम लेराया है और इस चुनाव के परिणामों को आगामी लोग सबाचुनाव के लिए सेमी फाइलन के तौर पर देखा जा रहा है वही बस्पा मुखिया मायावती ने हार के बाद चिंतन की है और मायावती अब पार्टी में बड़े बदलाव की तैयारी में है वही प्रदेश में अवैद रूप से चल रहे मदर्सों पर सरकार ने सिकंजा कसनी की तैयारी शू कर दिया और 4000 से ज़्यादा गैर मानिता प्राप्त मदर्सों के खिलाफ कानूनी कारवाई की तैयारी की है बताया जा रहा है कि इन मदर्सों में विदेशी फंडिंग हो रही थी वही मदर्सा बोर्ड की परिक्षाएं समाप्त होने के बाद ये कारवाई करने की बात कही जा रही है इस बाबत अलप संख्या कल्यान विभाग अधिकारियों का पुलिस के आला अधिकारियों के साथ भी मन्थन हो चुका है साथी प्रदेश सरकार ने पिछले साल प्रदेश में गैर मानेता प्राप्त मदर्सों का सर्वे कराया था जिसमें मुक्यमंत्री योगिया दितिनात की अधिक्षिता में बैठक हुई थी और सर्वे में 8441 मदर्स से ऐसे मिले थे जो अवैद से चल रहे थे मोई कांग्रिस नेता रहुल गांधी को जान समाने की दंकी का केस दरज़ुआ है tools नेता समयते प्रार meडिया सायों जक ललन कुमार को भी एदंकी मिली है बतादे की 25 गचारा में को फोन पर कॉन करने यूवक ने गोरकपुर निवासी मनोजराई के रूप में खुद की पहचान बताई थी वही चिनहट ठाना में कॉंग्रस नेता समेत ललन कुमार को धमकी देने का केस दर्ज किया गया है इस खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ कलीम जोड़ चुके हैं तो कलीम क्या है ये पूरा मामला जो है लगातार जो है एजला में इस मामले के लिए कि लिए पर जादा जाता है कि अगर विपक्षी पार्चियों पर जाता है जो मुझा पर जाता है आदा जिए ख़िया अगर जादा जाता है क्योंकि बड़ी बात है कि टिस्ट में का रहूल गांदी व आप में एक बड़े निका है और बगूर से कि बागबोर जो उनके हाथ में बेखी गए तुस जाहरी बात है कि इस तरह की ज़िए नहीं है, उन धंकियाँ को लेकर के पुलिस को साथी पहले ही एक्टिव होना थी और संजान दिये नहीं है, लेकिन बड़ी बात यह है कि जिस अंजान नंबर से कॉल समय की बात की जारी कि इस दाख के दौरां स्या अभी तक आरोपी की ब्रक्तारी हुए, लेकिन नहीं हुए, क्योंकि इस यह नहीं हुए, क्योंकि अभी तक आरोपी रच्तिलिस पहुंची नहीं है, और संजान की बड़क की जारी है, जब सर्लाश सीम अधी इस मामले में सिलो रही है, कि इस मामले में केस दर्ज किया गया है, तो अभी तक क्यों नहीं इस पर कोई कारवाई की गई? तक आरोपी में अपनी नाम की पहँदाइए कि अनाम है, उसके बात दी, अभी तक क्यों नहीं पहुची उसके इन तभी बातों को लेकर के जो पिलिस पर कांगर्स के लगतार आरोप अग रहा है, लेकिन बेखना ये होगा कि जिस प्रेटे पे नमबर और मैंकान उसमामले करेंगे लिए पुलिस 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 पर गुरतारी करेंगी है नहीं किया है फिलाल पुलिस इस मामले को संदिख भी मांद आई है अगर सुरक्षा का इतना बड़ा सवाल उठ रहा है तो कैसे लोग प्रशासन पर विश्वास करेंगे अगर राहूल गांधी जैसे बड़े नेता की सुरक्षा सवाल में अगर सवाल गांधी जैसे बड़े नेता की सुरक्षा सवाल गांधी जैसे बड़े नेता की सुरक्षा करना चाहिए गरत आरोटी करना में नेता की सवाल गांधी और कि छो बृष नंबरा यह तो उस नाधी जैसे राज पर दांधी थे हुआßराण भिड़े में अब क्या कुछ आगे कारवाई करेगी पुलिस ये देखने वाली बात होगी इस खबर पर जुड़ने के लिए धन्यवाद कली लॉरेंस विश्णोई के गैंग के शूटर्स का शुराग तलासने के लिए एनाईय उत्तरप्रदेश पहुंच चुके लखनाउ अयोध्या समेत पांच शहरों में चापे मारी हुई बता दे कि यूपी के छे जिलो समेत नौ राजियों में 324 ठिकानों पर एनाईय की चापे पेमारी की गई जिसके बाद सामने आया कि हत्यारों की सप्लाई करने और सुपारी लेकर हत्याई करने वाला लॉरेंस विश्णोई गैंग अब ड्रक्स के धंदे में उतर चुका है वेस्ट यूपी से लेकर पुरवान चल तक किराय के शूटर्स का बड़ा नेटवर्क ख की एक टीम उसके लखना गोमती नगर विस्तार्स थी तो फ्लैट में चापे मारी की गई है इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ कलीम जूट चुके हैं तो कलीम क्या है पूरा मामला वो इस मामले को लेकर करके एक मृर्टा से जांच कर रही थी लेकिन इसमें बड़ी बात यह है कि जिस तरीके से लारेंस जिसनोई अभी तक जाना जाता था विदेशी हथियारों की सप्लाई और सुपारी लेकर के हथ्यां करने के मामले में लेकिन जिस तरीके से वो अब में उतर चुका है तो इसको लेकर नाई यह की टीम लगातार शापे मारी कर रही है और चैук करने के साथ जो इसकर रहा नहीं कर दिए बड़ी बात यह थी आए जिस तरीके से जो एनाई की टीम शापे मारी कर रही थी इसमें रागधानी लखनाव भी एनाई की टीम पहुंची थी और जहां लखनाव का जो गोंती नगर विस्तार एडिया है वहाँ पर जो सुपारी बात की जारी जो सुपारी लेकर के लौरेंस दिस्नोई गैंग के लिए काम कर रहा तो सुपारी लेकर हत्याएं कर रहा था विकास सिंग उसकी गिरफतारी के लिए पहुंची थी लेकिन जो विकास सिंग था फरार हो गया था उसके बाद जानकरी लगी थी कि उसका जो मूल निवास से वह आयोध्या भी एनाई की टीम पहुंची लेकिन वहां पर भी किसी कर रहा कि सपलता नहीं मिल पाई थी लेकिन ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से लारस्बश्च काम कर रहा था बिस्तनों के सामने नहीं पहुंचता है और लगातार सोशल मीडिया यारि की पेसबुक वाट्टसयप और किस आइग्राम तरह की घतनाओं को अंजाम देते हैं और उसके बाद बड़ी आसानी से रफू चक्कर भी हो जाते लेकिन जिस तरीके से वेस्ट यूपी और प्रुवांचल के एरियों में अब जब ड्रग सप्लाई के मामले में लॉरेंस बिशनोई का नाम सामने आया है तो इसके बाद से एनाय की टीम लगाता सक्रिये भी हो गई है और उसके लिए बड़ी बात यह है कि जिस तरीके से लगातार चापे मारी कर रही है उसके बाद भी कुछ सपलता मिली है इस पर कोई अपडेट एनाय की द्वारा नहीं दिया गया लेकिन हां कहा यह जरूर जा रहा है कि जो ला बात की जा रहा है इस नेटवर को तोड़ने की जो बात की जा रही है उन सभी को मामले को लेकर करके जो एनाय की चापे मारी के बाद इस गिरोफ पर इस गैंग पर अंकुस लगेगा यह लोगों के लिए एक बड़ी तो कलीम कहीं ना कहीं जो लॉटन्स है लौरेंस विश कर रहा है यू पी में अपनी गैंग के विस्तार करनी की कोशिद कर रहा है लॉरेज विस्णुई तैसे इसमें साफ कहा जा सकता है कि डिस तरीके से पुर्वांचल में इसके लोग को हां ही है जो गटनाओ को अंजाम देते थे घटनाओ को अन्जाम देने के बाद उस अपराद को छुपाते थे लेकिन लॉरेंस जिसमोई एक ऐसा गंगेस्टर है जो घटनाओं को अंजाम देने के बाद लगातार उसको सोशल मीडिया पर भी डालता था और हत्या की बात की जाए या पर हत्यारों की सप्लाई की बात की जाए तो इन सभी का जिम्मा भी ले उसने सोशल मीडिया के जरिए जी थी कि उसकी हत्या में उसका हाथ रहा है या फिर बात की जाए अभी हाली के दिनों में जो सुर्ख्यों में मामला आया तक काफी हाइलाइट हुआ था और इंटर्नेशनल मुद्धा बना था अतीक असराफ माफिया ब्रदस हत्याकांट उ तो कलीब जो यह जिगाना पिस्टल है यह भारत में अवैद है बारत में बैन है तो कहां से इसकी सप्लाई लॉरंस विश्णोई गैंग भे हो रही है तक इसका पूरा फैला हुआ है गोल्डी बरार जैसे गैंगश्टर और काला राणा जैसे गैंगश्टर इसके सही होगी है तो जाहिर जिए इस तरीके से जो अबद स्पिस्टल है क्योंकि यह बताया जाता है कि विदेशी हतियारों का बड़ा सप्लाइर भी है इसके जरि प्रदिचेल मेरातार हुट्राजग सुपारी के दौरान इंहों है कि जितरीके से लिगना पिश ठीड फंडर्राहुन फायर होती है तूर Ken τις तॉर बांस लेकर के जो प्रिश्टल का इस्तिमाल जो योगी की नीती है जीरो टॉलरेंस की कहीं नगाइं उस पर कोई सवाल या निशान खड़े होते नजर आ रहे हैं देखे जाहिर से बात है कि जिस तरीके से सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि आखिर पिहार जेल में जिस तरीके से लॉरेंस विश्टल बंद है उसके बाद भी इसका नेटवर्क टेजी से चल रहा है अब उसका नेटवर्क यूपी के पुर्वांचल एरिया में भी कापी सक् कि अब जिस तरीके से द्रग्स सप्लाई की बात आ रही है फिलाल हतियारों की जो चप्लाइओं की बात थी वोस्पर तो कहीं न कहीं अंकुष लग रहा था लेकिन अगुष लगने एक लॉग एस प्लाइए अपना जो एक दाइरह बढ़ाया दावा कर रही है कि इस नेटवर्ड को तोड़ेगी लेकिन अभी तक इस मामले में जो मुख इसका आरोपी बताए जारा जो लगतार जो पूरे नेटवर्ड को संचानित कर रहा है क्योंकि सुसारी लेकर करके जो हत्याइं करता था और उसके साथ जो सामें लोग हैं वो इस अंजान दे रहा है थे यानि कि विकास सिंग जब तक वो नहीं पकड़ा जाता है तो इस मुखर का एक जो बड़ा गिरू है उसका खुलासा भी नहीं हो पाएगा फिलाल नाम सभी के पास है लोग हैं गुर्गें आखिर उन तक नहीं पहुँच पारी क्योंकि लॉर्ण्स विश्वा स्कुलारा सम्राइब हैं इन तक यूदि पर वीडियो अफ्लोड की जाती हैं उन पर भी सिकंज़ा करते हैं कि विडियो ऑपलोड करनगि नहीं है एक बड़ी चीज है क्योंकि ड्रक्स को लेकर के जो नशा है नसे में युवा सनली तो रहे हैं क्या युवाओं तक जो ड्रक्स पहुंच रही है उस पर अंकुछ लगा पाई कि ये लोगों के बीच एक बड़ा सवाल बना है फिलाल एना ये किती सो से अधिक ठिकानों पर ज चुणने के लिए धन्यवाद कली वहीं लखनाओं में अवैद एक्सचेंज चलाने वालों को ATS अब रिमांड पढ़ लेगा वहीं UP ATS की टीम ने दो लोगों को गिरफतार किया है बता दे कि कानपूर में तीन जगहों पर अवैट टेलीफोन एक्सचेंज चलाने के आरोप में गिरफतार शाहिद जमाल और मिर्जा आसद को ATS रिमांड पढ़ लेगा वही गिरहों के मास्टर माइन मुंबई निवासी नाजिम नसीम खान और फूर नाजिम पटेल को गरफतार करने के लिए ATS मुंबई पलस का सहयोग भी ले रही है साथ ही शाहिद और असद को मिस मुहिया कराने का कराने वाले कानपूर के जीटी रोड निवासी मनीश शर्मा और पटना के रवी कुमार की तलाश भी जारी है इसका बर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ सागर जुड़ चुके है तो सागर ये ATS ने दो आरोपियों को गरफतार किया है क्या कुछ है पुरा मामला जी कुलमिला के इशा बगादू की इससे पहले भी जो ATS है और जो ATS है वो तमाम यूपी के तमाम जिलों में चापे मारी कर चुकी है वहीं अवैर एक्षेंज चलाने वालों को रिमान पर ATS लेगा और चापे में मिले अधिक्तम सिम बॉक्स बिना में एक मॉडल और सिरिया नंबर वारे थे जिनको ATS ने वह अपने हिरासत में लिया है वहीं कानपूर में तीन जग़ों पर आवे टैलीफोन एक्षेंज चल अवे लगातार पुलिस का सरयोग भी ले जिसको लेकर पुलिस जो है ATS के साथ यूपी के तमाम जगों पर चापिर मारी भी करी वहीं ATS नाजिम को भी मुकदमे में नाम जग किया वहीं साहिद और असत को सिम मुहया कराने वाले कानपूर के जीती रोड नेवासी मनीश श फलता मिल पाइजी तो सागर अभी तक इस मामले में किन-किन लोगों की गिरफतारी हो सकती है और जी आपको बता तो कि मनीश शर्मा जो है और जीटी रोड का निवासी है कानपूर का और वहीं प्रस्ता के रभी कुमार के तलास लगातार जारी करी और स्टेफ लगातार पहुँच पाइफिला मनीश शर्मा और पटना करवी कुमार के तलाग अभी जारी और जायद लगता है कि बहुत जल्दी प्रफलता मिलने वाली है जी जानकारी के लिए धन्यवाद सागर वहीं लखनाओ में स्वास्त विभाग की बड़ी कारवाई सामने आई है जहां गौसाई गंज में निजी अस्पताल को सीज किया गया बता दे कि गौसाई गंज के अमेठी में किशोरी का गर्बपात कराने वाले निजी अस्पताल को सीज सी अधिक्षक डॉक्टर विनेव मिश्रा के निर्टत्व में पहुची स्वास्त विभाग और पलिस की टीम ने सील कर दिया है बता दे कि डिप्री सीम रिजेश पाठक ने अस्पताल में नाबालिक का गर्बपात कराय जाने के मामले में संग्यान लेकर बड़ी कारवाई का देश दिया था जिसके बाद स्वास्त विभाग ने कारवाई करते हुए अस्पताल को सील कर दिया है इस खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ मोहमद ओवैस जुड़ चुके तो ओवैस आए दिन ऐसे मामले सामने आते रहते हैं कहीं जहां पर अस्पताल की बड़ी लापरवाही सामने आती है जी देखे बिल्कुल आपको बता दें कि ये गुसाई गंच के अमेठी का मामला था और अमेठी में यहां अस्पताल में गरपात कराया गया जिसको लेकर बिजेश पाटक ने संग्यान में लिया था संग्यान में लेने के बाद इस अस्पताल को सीच कर दिया गया है तुरंट तथकाल कारवाई करते वे और यहां पर जो मामला था चार साल की बच्ची के साथ जो है यह गरपाद का मामला सामने आया था जैसे ही उप मुक मंतरी बिजेश पाटक को इस बाद का पता चला उन्हींने तुरंट संग्यान में लेते वे कारवाई की कारवाई के बाद इस अस्पताल को स्वाद लिभाग की टीम ने सील किया जी पहले इस अस्पताल में कई बार ऐसे मामले सामने आ चुके हैं जी अवेश तो क्या पता चल पाए कि इस अस्पताल पर शिकंजा नहीं कशा था लेकिन जब इस मामला खुला आए और यह इस अस्पताल पर शिकंजा करते हुए वास विभाग की टीम ने इसको सील किया जी जी अवेश तो क्या पता चल पाए कि इस गरभपात की क्या कुछ वज़ा थी जी देखे आपको बता दें कि गरभपात की यह जो मामला है जार साल की बच्ची के बलतकार हुआ था उसमें उसको ले टर इस पर पैसे की लालच में आकर यहां पर इन लोग बलतकारे करते थे और उसके बाद जो है यहां पर मरीजों को ले कर आते लेकिन जब इस पे संग्यान लिया गया है बड़े अधिकारियों में संग्यान लिया गया स्वादिबाद की पहुंची है पहुंचने के बाद इस हस्पताल को स्टीट कर दिया गया पूरी तरीके से जी जी बिलकुल इस ख़बर पर जादा जानकारी के लिए धन्यवाद हो चंदोली के डीडियू और गया के बीच कर्म नाशा स्टेशन के पास मालगाडी के दो डिब्बे पत्री से उतर गए जिसके बाद इस रूट से गुजडने वाली कई ट्रे ने प्रभावित हुई है रेलमार पर परिचालन बादित हो गया जिस वज़े से यात्रियों को का काफी परिशानी का सामना करना पड़ा वही सूचना पर पहुचे डीड यू जंक्शन से रेल अधिकारियों और तक्नीकी टीम मौके पर पहुची और राहत बचाव कार शुरू कर दिया रेलवे का दावा है कि जल्द ही लाइन क्लियर हो जाएगी वही इसको लेकर रेलव कर्मनासा इस्टेशन के समीट दो माल गाड़ी के डबे बे पठरी होगे हाला कि जब यह रेलवे मंडर को पता चला सतकालीं बाधित कर दिये गए लगभग आधा घंटा तक आवा गमन बाधित रा फिन मोके पर रेले कि करमचारी वहां पर पोड़ कर जिसीवी के मरब से अब यह जो कर रहात बचाव का रहे हैं यह क्या समा थो गयां इस समय राप्जार का पूरी समाप्थ हो गई है फिन से में सब्सक्राव गई है अब कोई कर्स या जानकारी के लिए थन्यवाद अजीव वही कास गंज के पटियाली शेत्र के श्री नगला गाउं में एक यूवती और एक यूवक की मौत हो गई वही घटना की सुचना पर पुलिस ने मौके पर पहुचकर दोनों शवों को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए बेज दिया वही मौके पर आलाधिकारी का आना जाना लगा हुआ है वही मौके द्वारा नास्तार का नेश्ट किया गया फील उनुट को बुला करके उसके शरीद पर शोटों का भी परिश्ट किया गया अन जानकारी यहां पर कलेट की जा रही है जोट चुके तो वसीम यूवक यूवती की मौत का मामला सामने आया है क्या कुछ वजा रही उनके मौत के पीछे जब लगबग सवाज जो है इसे परिजन जब देखने अलों जी जी धन्यवाद इस ख़बर पर जुनने के लिए वसीम गटना के समय घर में कोई नहीं था आग लगने की सूचना मिलने के बाद मकान वालिक घर पहुचा तब तक उसके घर में रखा ज्यादा तर समान जलकर खाख हो गया वहीं घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस और फाइर ब्रिगेड मौके पर पहुंची और फाइर ब्रिगेड की मदद से आग पर काबू पाया गया से छोड़ कोटी तो आप ताने किराएदार भी रहते हैं आपके समझ गए इस तेंपे आज साइट से लिए लगा भी लगा भी लगा दिया आपको कंट्रोल करने में कितना टाइम लग गया आपको 15-20 में लग गये थे तो अभी तक किसी को नुक्सान तो नहीं हो नुक्सान समान कितना तक जल गया होगा अंदर क्या कैसे दिल रहे हैं तो यह आग कैसे लगी है कुछ पता लगा है तो अभी तक किसी को नुक्सान तो नहीं हुआ अभी को जानी नुक्सान नहीं है किसी करदा रहे हैं तो आदम समान जल चुगा है पीले भित के गाओं बकेनिया में एक किशोर की संदिग्द परिस्थितियों में मौत हो गई जिसके बाद परिवार में कोहराम मच गया बताया जा रहा है कि पडोस के यूवक ने इम्रतक को घर से राशन लेने के लिए कहकर बुलाया था काफी देर बाद जब वो घर नही परिक अराया जहां उसकी मौत हो गई है कि अधिक नाम तुमारा तूरेज अचा यह जो डेड़ बाडी है यह तुमारा कौन है यह कब से काया है सबेरे किसके साथ आया तो यह वालाम अध्याद को सोतिन आपक्षा कि किसी कोई काम थे आया था खाली घुमने खाली घुमन क्या नाम है तुमारा तूरेज अगली खबर आयोध्या से है जहां भवे राम मंदे निर्मान कारे और उसकी देख रेक में जुटे श्री राम जन्म भूमी तीर्थ शेत्र ट्रस्ट के दफतर का भी निर्मान हो गया यह दफतर राम कोट में बनकर तयार हो गया जिसका गाटन हो जाएगा बतादे की भवे राम मंदेर के निर्मान कारे लगातार जारी है जल्दी राम लला का मंदेर बनकर तयार हो जाएगा मंदेर के निर्मान की देखरेक का पूरा काम श्री राम जन्म भूमी त्री छेत्र ट्रस्ट द्वारा किया जा रहा है इनकी देखरे एक महीम सारा निर्मान कारे होता है इसी के लिए ट्रस्ट का कारयाले तैयार किया जा रहा है उत्तरप्रदेश की खबरों में फिलाल बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार